तो JRB solution में एक बार फिर स्वागत है दोस्तों। पिछले कुछ दिन से क्लास नहीं लग रही थी दोस्तों तो अब से क्लास कंटिन्यू लगेगी और रोज लगेगी। तो दोस्तों बने रहिए JRB solution के साथ, पढ़ते रहिए दोस्तों। आज हम देखते हैं, आज से स्टार्ट करेंगे हम गणितीय संक्रियाएँ यानी mathematical operations कैसे लगाए जाते हैं, कैसे क्वेश्चन आते हैं और किस टाइप, कितने टाइप के क्वेश्चन रहते हैं इसमें। तो दोस्तों ये देख लेते हैं, आज चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों हम ऐसे क्वेश्चन करने से पहले कुछ देख लेते हैं। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन करने से पहले सबसे हम, सबसे पहले हम क्या करेंगे, वो करेंगे हम इसमें करेंगे बॉडमास का उपयोग। इसी के आधार पर हम सारे क्वेश्चन निकालेंगे। पहले हम पढ़ेंगे दोस्तों बॉडमास कि क्या करना है, फिर चलेंगे क्वेश्चन की ओर। तो क्या है, B O D M A S, BODMAS. तो बॉडमास में बी ब्रैकेट, यानी सबसे पहले हमें क्या करना है, एक ब्रैकेट बना होगा, जैसे ब्रैकेट में आ जाते क्वेश्चन तो ब्रैकेट सॉल्व करना है। और फिर इसके बाद ऑफ, यानी ऑफ का मतलब का है, यदि का लिखा हुआ है क्वेश्चन में आपके तो का का मतलब होता है इनटू, यानी आपको वहाँ पर क्या करना पड़ेगा, इनटू करना पड़ेगा। और डिवाइस डिवीजन का डी का मतलब है डिवीजन, तो डिवीजन में हम भाग देते हैं। तो दोस्तों एम का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन, तो मल्टीप्लिकेशन में क्या करते हैं हम दोस्तों, गुणा करते हैं, एक गुणा कर दिया। और एडिशन, एडिशन में क्या है दोस्तों, जोड़ना, जोड़ा है। और सब्ट्रैक्शन, तो इसमें क्या है दोस्तों, घटाना। तो हमें इसके अकॉर्डिंग कैसे चलना है दोस्तों, सबसे पहले नंबर हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले सबसे पहले हमें कोष्टक सॉल्व करना है। फिर इसके बाद का यदि आया है क्वेश्चन में तो का सॉल्व करना है, यानी गुणा करना है। फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, डिवीजन यानी भाग। तो फिर हमें इसके बाद क्या करना पड़ेगा दोस्तों, भाग। हम करेंगे यहाँ पे भाग। और फिर भाग के बाद क्या करना पड़ेगा दोस्तों, गुणा। मल्टीप्लिकेशन है ना, तो गुणा करेंगे हम यहाँ पर, तो फिर करना पड़ेगा हमें गुणा। और फिर यहाँ पर एडि यानी ऐड करना है तो जोड़ना, फिर हमें करना है जोड़ना। उस संख्या में उस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करेंगे, पहले कोष्टक सॉल्व करेंगे, यदि कोष्टक नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, का लगा हुआ है तो का सॉल्व करेंगे, ये भी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। यदि वहाँ पर भाग है तो फिर भाग में हम क्या करेंगे, भाग देंगे पहले, फिर गुणा करेंगे, फिर प्लस करेंगे और फिर माइनस करेंगे। यदि इनमें से भाग भी नहीं है तो अब कोई दिक्कत नहीं है, हम भाग को हटा देंगे, नहीं करेंगे। यदि क्वेश्चन में भाग है बट प्लस माइनस नहीं है और गुणा है तो हम इन दोनों को कर लेंगे। और यदि क्वेश्चन में इंटू है और माइनस है तो हम इन दोनों को सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि इसके बाद डायरेक्ट प्लस नहीं है तो फिर माइनस होगा, ऐसा क्वेश्चन बनेगा। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन की ओर।
तो दोस्तों ये रहा हमारा क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, यदि P का अर्थ इंटू है, Q का अर्थ है भाग और R का R का अर्थ है प्लस, S का और X का अर्थ है माइनस, तो 544। तो हमारे पास क्या दिया है दोस्तों, ये पाँच सौ थ्री फोर फोर क्यू दिया है और फिर यहाँ पर थर्टी टू आर दिया है और थर्टीन पी सेवन एस और ये यहाँ पर एटीन दिया है। तो हमें क्या करना है दोस्तों, हमें P का अर्थ यानी P को क्या कर लिखेंगे हम, इंटू। तो हम देख लेते हैं सबसे पहले P, तो हम इसको क्या कर देंगे, इंटू कर देंगे। और यहाँ पर फिर लिखा है Q को भाग, तो Q कहाँ पर है, Q यहाँ पर है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, भाग करेंगे। और फिर यहाँ पर क्या है दोस्तों, S, R के बाद है S, तो R, R को क्या है दोस्तों, यहाँ पर है R, R को क्या है प्लस, तो यहाँ का क्या करेंगे हम, प्लस करेंगे। फिर आता है S, तो S कहाँ गया, S ही रहा। S का अर्थ क्या होता है, माइनस, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस। तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन क्या बन जाएगा, फाइव फोर फोर, फिर भाग देंगे थर्टी टू प्लस थर्टीन, फिर यहाँ पर इंटू सेवन, फिर माइनस और एटीन। तो दोस्तों ये बन गया हमारा क्वेश्चन। अब हमारे यहाँ जब अभी हमने बॉडमास पढ़ा था तो उसमें बी भी नहीं है, यानी ब्रैकेट सॉल्व करने के लिए नहीं है, तो हम वो नहीं करेंगे। और का का प्रयोग भी नहीं है तो हम वो भी नहीं करेंगे। जो दोनों चीजें हैं वो हम नहीं करेंगे यहाँ पर। तो हमें क्या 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 करना है, यहाँ पर भाग करना है और क्या करना है, इंटू करना है, प्लस करना है और माइनस करना है। तो बॉडमास के अनुसार सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम भाग देंगे और फिर उसके बाद इंटू करेंगे और फिर बॉडमास क्या कहता है, इंटू के बाद आप क्या करिए, प्लस करिए और प्लस के बाद लास्ट में क्या करना है, हमें घटाना है यानी माइनस करना है। तो दोस्तों चलते हैं इसको, इस क्वेश्चन को करते हैं। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले हमें भाग करना है, तो क्या करेंगे, बत्तीस का भाग जब हम पाँच सौ चवालीस में देंगे तो यहाँ पर बत्तीस एक बत्तीस बत्तीस सत्तर, तो हमारे यहाँ पर सत्रह आ जाएगा। और दोस्तों फिर यहाँ पे क्या करना है, प्लस हमारा एक क्वेश्चन आ गया, तो मैं अभी आपको क्लियर करके बता रहा हूँ कि कैसा कैसा करना है। फिर हमारे पास है प्लस सेवेंटी इंटू सात माइनस क्या है अट्ठारह। अब क्या कहता है बॉडमास, हमारा भाग तो हो गया, फिर इंटू करना है, तो अब हम क्या करेंगे इंटू, तो इंटू कहाँ है तेरह और सात, तो दोस्तों तेरह सत्ते कितने होते हैं इक्यानवे, नाइन्टी वन। और फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, सेवेंटी प्लस और एटीन माइनस। अब हमें क्या करना है, बॉडमास कहता है आपके दोनों काम हो गए तो आप तीसरा काम करिए प्लस का। तो हमें क्या करना है दोस्तों, अब तीसरा प्लस का, तीसरा काम है जो हमारा वो है प्लस का, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे प्लस कर देंगे।
तो ये हो जाएगा सत्रह इक्यानवे एक सौ आठ। अब हमें माइनस एटीन है। तो लास्ट में क्या कहता है दोस्तों, बोर्ड मास लास्ट में कहता है कि आप माइनस करिए। जब लास्ट में सबसे कुछ ना बचे तो वहां पर माइनस कर दीजिए। तो अब हमारे पास बचा भी क्या है, माइनस करने के लिए बचा है। तो 108 में से जब हम 18 करेंगे तो हमारा आ जाएगा 19। तो दोस्तों ये क्या आ गया, हमारा आंसर आ गया। तो दोस्तों इतनी इजी विधि है, इस विधि से आप 100% श्योर आंसर ला सकते हो। दोस्तों आंसर देख लेते हैं, आंसर क्या है। तो दोस्तों ये रहे ऑप्शन, ऑप्शन में 108, तो दोस्तों ये है 19 सेकेंड नंबर पे, तो ये हमारे क्या आएगा, आंसर आ जाएगा। और दोस्तों मैं बता दूं कि ये क्लर्क, क्लर्क में आया हुआ, bank में यूसीओ bank क्लर्क 2007 का क्वेश्चन है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि प्लस का अर्थ, प्लस का अर्थ क्या है, माइनस। तो हमारे, हम क्या करेंगे यहाँ पर प्लस, प्लस का अर्थ है माइनस। अब ये प्लस रहा और ये माइनस रहा। अब क्वेश्चन कहता है माइनस का अर्थ क्या है, इंटू। तो ये माइनस का अर्थ है जो वो है इंटू। अब इंटू का अर्थ क्या है, इंटू का अर्थ जो है वो है भाग। तो इंटू का अर्थ क्या है, भाग देना। अब यहाँ पर भाग, जो भाग है, भाग का अर्थ है प्लस, तो यहाँ पर जो भाग का अर्थ है वो रहा प्लस। तो अब हम क्वेश्चन निकालेंगे, हमारे पास क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों हमारे पास क्वेश्चन ये रहा, टू भाग, अब सिक्स इंटू सिक्स यहाँ पे भाग करेंगे और यहाँ पे दो करेंगे। अब बराबर हमें निकालना है कि कितना आया। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें दिया है कि भाग, तो भाग का अर्थ क्या होता है, भाग का अर्थ है प्लस। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या करेंगे, प्लस कर देंगे, प्लस। अब यहाँ पे इंटू, तो इंटू का अर्थ क्या है दोस्तों, भाग। तो इंटू का अर्थ क्या है, भाग। अब हमारे पास आता है फिर, फिर करना है भाग। तो भाग का अर्थ क्या है दोस्तों, भाग का अर्थ है प्लस। तो दोस्तों यहाँ पर प्लस कर लेंगे। तो गाइस ये हमारा बन गया क्वेश्चन। अब हम इसे सॉल्व करेंगे। तो जैसा कि बोर्ड मास कहता है, बोर्ड मास के अकॉर्डिंग टू हमने क्वेश्चन में कर लिया। पहले तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग टू हमने ये जमा लिया। अब बोर्ड मास कहता है, अब हम बोर्ड मास के अनुसार चलेंगे। तो अब हम इसमें सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, भाग देंगे। तो ये क्या है, भाग। तो इसमें भाग देंगे। तो दोस्तों बोर्ड मास क्या कहता है, बोर्ड मास कहता है कि पहले भाग दो आप। तो हमें यहाँ पे भाग देंगे, छः में छः का भाग देंगे तो दोस्तों एक बार जाएगा ये, तो हमारा क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। अब हमारे पास प्लस है दो और यहाँ पर प्लस है दो। तो दोस्तों फिर हमें क्या करना पड़ता है, जोड़ना। अब हमारे पास यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ना इंटू है, ना ब्रैकेट है, ना वो जो यहाँ पर ब्रैकेट है, वो फिर उसके बाद आता है का।
ब्रैकेट का, और फिर उसके बाद आता है क्या आता है दोस्तों, भाग देना, फिर आता है गुणा, फिर प्लस और फिर माइनस। तो हमारे पास इस क्वेश्चन में है क्या, हमारे पास एक तो भाग है और एक प्लस है, तो ये दोनों है, सिर्फ ये दोनों है, तो हम इन दोनों का ही उपयोग करेंगे और अदर हमें कुछ भी नहीं सोचना है दोस्तों। तो यहाँ पर दो और एक तीन और दो पाँच, तो आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों हमारा, यहाँ से पाँच आ जाएगा। तो दोस्तों देख लेते हैं आंसर। तो दोस्तों ये ऑप्शन नंबर फोर है, इसका आंसर है पाँच। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों कमेंट जरूर करना कि क्लास कैसी लगी। आई होप मुझे पता है कि आपको अच्छी लगी होगी क्लास। और दोस्तों एक बात और कहना चाहता हूँ कि जो जीके जीएस का टेस्ट है, जीके जीएस का टेस्ट वो चल रहा है दोस्तों, डेली उसकी क्लास लग रही है अभी। तो दोस्तों उसको जरूर देखिएगा, क्योंकि उसमें जिस तरीके से आपको एग्जाम सेंटर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर टॉपिक्स में से एक एक दो दो क्वेश्चन वैसे ही वो बनाया हुआ है, जो सेट है वैसे ही सेट पेपर एग्जाम के अकॉर्डिंग टू बनाया गया है। तो दोस्तों उसको देखना मत भूलिएगा दोस्तों, आपके लिए बेहद हेल्पफुल रहेगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you for the watch.